इस समय हम चिनाब ब्रिज पर हैं। चिनाब ब्रिज पर पटरी बिछाई जा चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से नई नई पटरी बिछाई गई है और यह पटरी अपने आप में खास है क्योंकि इसमें कोई जोड़ नहीं है। यहाँ मैं कैमरामैन को कहूँगा कि वो दिखाएं कि किस तरीके की पटरी है, क्योंकि इसमें दिया हुआ है कि किस तरीके की पटरी है, क्या इसकी स्ट्रेंथ है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर दी हुई हैं। और यह पुल खास मटेरियल से बना हुआ है, खास मटेरियल से, क्योंकि काफ़ी मजबूत है ऐसा दावा किया जा रहा है। साथ ही साथ यहाँ पर आप जो स्टील के स्लीपर्स हैं अगर उनको देखें तो ये खास तरीके का डिज़ाइन है और यह डिज़ाइन ऐसा है कि इसमें जो मुड़ाव है उसको कहीं ना कहीं हर जगह एडजस्ट किया गया है। देखिए यहाँ नीचे से मैं कहूँगा दिखाएं कि किस तरीके से ये पटरी एक तरफ नीचे है, एक तरफ ऊपर है, क्योंकि यहाँ से मुड़ाव है। यहाँ देखिए किस तरीके से पटरी मुड़ रही है। ये टनल छः की तरफ जा रही है, टनल छः की तरफ ये पटरी जा रही है। और इधर जिस डायरेक्शन में हम चल रहे हैं अगर हम इसकी बात करें तो ये कटरा की तरफ रास्ता जा रहा है, कटरा की तरफ रास्ता जा रहा है। तेरह सौ पंद्रह मीटर लंबी ये पटरी है यहाँ से लेकर अगले छोर तक अगर हम देखें तो ये दुनिया का सबसे ऊंचा मेहराबदार पुल है और इस पर पटरी बिछाई जा चुकी है। आने वाले दिनों में इस पर ट्रेन चलेगी। और आसपास की वादियां देखिए, क्योंकि अगर हम इस इलाके की बात करें तो रियासी का ये इलाका है, एक तरफ कौड़ी है तो दूसरी तरफ बक्कल है। कौड़ी और बक्कल को जोड़ने वाला यह पुल अपने आप में खास है। और यहाँ पर नीचे चिनाब नदी बह रही है, यानी ताकतवर चिनाब नदी नीचे बह रही है। आसपास की आबादी है जो इस इलाके में रहती है। नीचे का इलाका देखिए किस तरीके से यहाँ पर जो लोग काम करते हैं उनके रहने की व्यवस्था है। और यहाँ पास में जो गांव है वो कौड़ी है। तो कौड़ी और बक्कल को जोड़ने वाला यह पुल अब अगली स्टेज में पहुंच चुका है। यहाँ पर ट्रैक बिछाया जा चुका है, ट्रैक बिछाया जा चुका है। आगे भी ट्रैक डालने की तैयारी हो रही है। यहाँ से लेकर रियासी के बीच में सुरंगें तैयार हैं, साथ ही साथ Railway के जो पुल हैं वो तैयार हैं, वायाडक्ट तैयार है। और यहाँ एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि चौबीस सौ सत्तासी स्लीपर्स यहाँ पर बिछाए गए हैं। तो चौबीस सौ सत्तासी स्लीपर्स को यहाँ बिछाया गया है और इनमें काफ़ी पास पास रखा गया है, इनको काफ़ी नज़दीक नज़दीक रखा गया है, जिनको यहाँ पर आप देख सकते हैं। और एक और चीज़ यहाँ पर बताने लायक है कि इस ट्रैक पर 100 के एम पी एच की रफ्तार पर ट्रेन चलाई जा सकती है, यानी 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पर इस पर ट्रेन चलेगी। साथ ही साथ यहाँ जो इरादा है, इरादा ये है कि इस ट्रैक पर सबसे पहले वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन चलाई जाएगी। वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को चलाया जाएगा। उसके बाद वंदे मेट्रो की बारी है। वंदे मेट्रो को जम्मू और श्रीनगर के बीच में चलाने का इरादा है। तो ये ट्रैक यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से वायाडक्ट पे चल रहा है और आगे वह पुल है जो दुनिया का सबसे ज़बरदस्त पुल है, सबसे ऊंचा पुल है, क्योंकि तीन सौ उनसठ मीटर ऊंचाई है उसकी चेनाब के लेवल से, यानी चेनाब नदी जिस जगह पर बहती है वहाँ से लेकर ऊपर तक की अगर हम बात करेंगे तो तीन सौ उनसठ मीटर का की ऊंचाई वाला है, यानी एफिल टावर से भी ऊंचा ये पुल है। साथ ही साथ सामने जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है ये खास तरीके का इंजीनियरिंग का स्ट्रक्चर है और इसी के जरिए एक जगह से दूसरी जगह तक भारी भरकम हिस्से पहुंचाए गए थे और इसको बरकरार रखा जाएगा, यानी इसको हटाया नहीं जा रहा है और ये बरकरार रहेगा। और जब कभी ज़रूरत होगी, किसी भी चीज़ की रिपेयर की ज़रूरत होगी तो उसको भी इसी स्ट्रक्चर के ज़रिए, इस खास तरीके की जो क्रेन्स हैं इन्हीं के ज़रिए उसको रिपेयर किया जाएगा। अब हम चिनाब के आर्च ब्रिज की तरफ पहुंच रहे हैं। चिनाब का जो आर्च ब्रिज है वो हम आपको दिखाएंगे। यहाँ पर हम डेक पर चल रहे हैं और ये जो पूरा का पूरा पुल बनाया गया है इसकी सुरक्षा भी खास तरीके से की जाती है, क्योंकि यहाँ पर सुरक्षा एजेंसियां हैं जो उनकी एक कंपनी तैनात रहती है जो लगातार इस पुल पर नज़र रखती है और किसी भी अनधिकृत व्यक्ति को यहाँ पर आने नहीं दिया जाता है। यानी इसकी सुरक्षा का भी खास ख्याल रखा गया है। साथ ही साथ यहाँ एक और चीज़ हम आपको बताना चाहते हैं, क्योंकि ये इलाका मौसम के लिहाज से काफ़ी संवेदनशील है। आसपास की जो ऊंची पहाड़ियाँ हैं इन पर बर्फ़ गिरने लगती है या बारिश होती है, तेज़ बारिश का भी खतरा रहता है। साथ ही साथ इस जगह पर तेज़ रफ्तार हवाओं का भी खतरा रहता है, तो उनके लिए भी इस पुल को पूरी तरह से डिज़ाइन किया गया है। दो सौ छाछठ के एम पी एच की रफ्तार पर जब हवाएं चलेंगी तब भी इस पुल को कोई खतरा नहीं है, ऐसा दावा किया जा रहा है। तो अब हम उस जगह पर पहुंच रहे हैं जहां मुख्य पुल है, यानी आर्च ब्रिज, जो मुख्य आर्च ब्रिज है वो मौजूद है। अगर हम उसकी बात करें तो वहाँ पर हम धीरे-धीरे पहुंच रहे हैं। साथ ही साथ केबल क्रेन जो ऊपर आप देख रहे हैं, इस केबल क्रेन को ये 31 अगस्त 2013 को इसका निर्माण किया गया था, इसका कंस्ट्रक्शन किया गया था। उसके बाद काम में तेज़ी आई थी और जब आखिरी मतलब गोल्डन जॉइंट को इसमें जोड़ा गया था तब की अगर हम बात करें तो जो सात सौ पिचासी मीटर लंबे डेक सुपर स्ट्रक्चर को कौड़ी और बक्कल दोनों सिरों से लॉन्च किया गया था और अंत में आर्च के ऊपर जोड़ा गया था। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से इस पे ट्राली चलनी शुरू हो गई है और खुद रेल मंत्री इस पर हम कह सकते हैं मौजूद हैं। तो एक और बड़ी बात यह है कि आने वाले दिनों की अगर हम बात करेंगे तो आने वाले दिनों में ये एक बड़ी चीज़ मानी जाएगी, क्योंकि यहाँ पे अभी तो ट्राली चल रही है, लेकिन आने वाले दिनों में ये स्थिति बदलेगी, निश्चित तौर पर बदलेगी और यहाँ पर तेज़ रफ्तार ट्रेनें चलेंगी। तो ये सिलसिला इसी तरीके से चलता रहेगा। 111 किलोमीटर लंबा जो ये रास्ता है, अगर हम उसकी बात करते हैं तो वो कहीं ना कहीं एक बड़ा जो मिसिंग लिंक है उसको जोड़ने का काम कर रहा है। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि इस इलाके के लिए एक विकास की नई किरण लेके आएगा। ये तो सीधा सीधा कहा जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर अगर हम पुल की बात करें तो ये पुल पूरी तरीके से अब वर्किंग स्थिति में है, क्योंकि यहाँ से अब पुल की स्थिति शुरू हो रही है, यानी जो पुल है उसका हिस्सा शुरू हो रहा है। केबल क्रेन है यहाँ ऊपर, अगर आप देखेंगे तो केबल क्रेन है। साथ ही साथ यहाँ सेफ्टी और सिक्योरिटी के लिए आप एक और ख़ास नज़ारा देखिए कि किस तरीके से जीप को चलाया जा रहा है पटरी पर। पटरी पर जीप चल रही है, देखिए पटरी पर जीप चल रही है और उसको ख़ास तरीके के स्ट्रक्चर से बनाकर इसको उठाकर चलाने चलाया जा रहा है, क्योंकि रेल मंत्री चल रहे हैं इस पर, तो उसका भी यहाँ पर पूरा इंतज़ाम किया गया है। साथ ही साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं अब हम मुख्य पुल पर आ गए हैं, तो मुख्य पुल का हिस्सा शुरू होने जा रहा है और मुख्य पुल पर जो पटरी का हिस्सा है वो बिल्कुल अलग होगा, डिफरेंट होगा। चलिए अब वहाँ पर भी हम पहुँचते हैं कि किस तरीके से मुख्य पुल की जो तैयारी है वो किस तरीके की है। और मुख्य पुल पर जो सबसे बड़ा अमूमन खतरा रहता है वो तेज़ हवाओं का रहता है। तेज़ हवाओं से होता क्या है कि कहीं लचक ना आ जाए, मतलब जो बड़े स्ट्रक्चर होते हैं उनमें सबसे बड़ी दिक्कत ये होती है कि लचक ना आ जाए, उसका भी ख्याल रखना पड़ता है। यहाँ पर आप जगह जगह देख सकते हैं कि किस तरीके से ये पूरा इंतज़ाम किया गया है। अब हम मुख्य पुल पर आ चुके हैं और मुख्य पुल पर पटरी बिछाई जा चुकी है और यहाँ पर साइड में चलने के लिए जो व्यवस्था की गई है उसका आप एक तरीके से देख सकते हैं कि किस तरीके से इसको बनाया गया है। आराम से चलिए, फिसलन ना हो, क्योंकि इस इलाके में बारिश होती रहती है तो बारिश से कोई फिसलन ना पैदा हो तो उसका भी यहाँ पर इंतजाम। साथ ही साथ नीचे मैं कहूँगा कि चेनाब दरिया दिखाइए, चेनाब नदी को दिखाइए। मटमैला पानी है क्योंकि हाल फिलहाल में बारिश हुई है जिसकी वजह से इसका पानी मटमैला है। और यहाँ से अगर हम डिस्टेंस बताएं तो तीन सौ उनसठ मीटर, तीन सौ उनसठ मीटर नीचे ये नदी बह रही है। तो चिनाब नदी पर ये पुल अपने एक नए अंदाज में आने वाले दिनों में ट्रेनों को कहीं ना कहीं आने जाने का मौका देगा, एक बड़ा मौका देगा। और ये बड़ा मौका सिर्फ श्रीनगर और जम्मू के लिए नहीं है, बीच के जो स्टेशन बनेंगे उनके लिए है, रियासी के लिए है या दूसरी जगहों के लिए है। क्योंकि अब तक अगर हम देखें तो बनिहाल और श्रीनगर के बीच में कनेक्टिविटी है, साथ ही साथ यहाँ पर जम्मू से कटरा के बीच में ट्रेन चलती है, लेकिन कटरा से बनिहाल के बीच का रास्ता अभी तक बना नहीं है। लेकिन अब उम्मीद बढ़ी है कि जल्द ही जम्मू से श्रीनगर के बीच में ट्रेन चलेगी और उसके लिए टारगेट भी दे दिए गए हैं। टारगेट दिया गया है कि दिसंबर 2023 तक इसे पूरा कर लिया जाएगा, यानी अगले आम चुनाव से पहले यह ट्रैक पूरा हो जाना है। सीधा सीधा जम्मू से ट्रेनें चलेंगी, श्रीनगर पहुंचेंगी, यानी श्रीनगर कन्याकुमारी और गुवाहाटी से भी जुड़ जाएगा, मुंबई से भी ट्रेन के जरिए जुड़ जाएगा। इस बात की उम्मीद बढ़ी है। यहाँ पर एक बार फिर मैं आपको वो ट्रैक दिखा रहा हूँ किस तरीके का ट्रैक है, क्योंकि इसमें तमाम तकनीकी जानकारियाँ हैं जिनकी डिटेलिंग में जाना ठीक नहीं होगा। और यहाँ पर जो पुल है अगर हम उसकी बात करें तो इसको इस तरीके से बनाया गया है, इसका डिज़ाइन इस तरीके का किया गया है कि बड़े से बड़ा अर्थक्वेक इसको नुकसान ना पहुंचा सके, जो कि रेल मंत्रालय का कहना है कि आठ मैग्नीट्यूड तक के अर्थक्वेक की हालत में भी इस पुल को नुकसान नहीं पहुंचाएगा पहुंचेगा, यानी पुल काम करता रहेगा। साथ ही साथ अगर इस पर कोई आतंकवादी हमला होता है या कोई विस्फोट होता है तब भी इसको चलाए जाने की स्थिति में बनाए रखा जाएगा, यानी कोई दिक्कत नहीं होगी। हालांकि ये बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर है और इसकी सेफ्टी एंड सिक्योरिटी की जिम्मेदारी भी केंद्र सरकार की है। तो जहाँ जहाँ सुरंगें निकल रही हैं वहाँ वहाँ हम कह सकते हैं चौकी बनाई गई है, जिससे इस पर नज़र रखी जाती है, कोई ऐसी घटना ना हो जिससे इस प्रोजेक्ट को नुकसान पहुंचे। तो यहाँ वो सारी तैयारियां की गई हैं। यहाँ धीरे-धीरे करके हम पुल के दूसरे एंड पर पहुँच रहे हैं, यानी बक्कल पहुँच रहे हैं, जहाँ पर पूजा की गई थी, जहाँ पर नारियल फोड़ा गया था और उसके बाद खुद रेल मंत्री इस ट्रैक पर चले थे। और यहाँ के लोग जो हैं उनका क्या मानना है, किस तरह, उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे, लोगों से भी बात करेंगे। साथ ही साथ आसपास के जो इलाके हैं उस पर किस तरह का असर पड़ेगा, क्योंकि जब कोई बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर का प्रोजेक्ट आता है तो निश्चित तौर पर पूरे इलाके पर फ़र्क पड़ता है। और 111 किलोमीटर का रेल मार्ग बनाने के लिए 205 किलोमीटर लंबी सड़कें बनाई गई, क्योंकि कहीं पर पहुंचने के लिए सड़क मार्ग का इस्तेमाल किया गया। हैवी मशीनरी इधर से उधर ले जाने के लिए भी सड़कें बनाई गई, जिससे कहीं ना कहीं लोकल्स को भी फ़ायदा हुआ। साथ ही साथ आने वाले दिनों की अगर हम बात करें तो इसको रणनीतिक तौर पर काफ़ी महत्वपूर्ण लाइन माना जाता है, क्योंकि सेना का भारी साजो सामान एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में इस ट्रैक का इस्तेमाल किया जाएगा। और यह ट्रैक आसानी से हम समझ सकते हैं कि किसी भी जगह से, दिल्ली से अगर टैंक भेजने हों सीधा सीधा श्रीनगर, तो काफ़ी आसानी रहेगी, क्योंकि भारी भरकम टैंक को भेजने के लिए रेल मार्ग सबसे मुफीद है। आसानी से एक जगह से दूसरी जगह पर टैंकों को भेजा जा सकता है, जो भारी आर्टिलरी है उसको भी भेजा जा सकता है। अभी इसमें मुश्किल आती है और इसके लिए हवाई मार्ग का इस्तेमाल किया जाता है, या हम कह सकते हैं कि रोड का इस्तेमाल होता है, लेकिन आने वाले दिनों में ये स्थिति बदल जाएगी। और अगर जम्मू कश्मीर और लद्दाख की बात करें तो लद्दाख के लिए भी जम्मू कश्मीर से आगे के की प्लानिंग है, क्योंकि श्रीनगर से आगे लेह के लिए Railway लाइन डालने की योजना बनाई जा रही है और उस पर भी विचार किया जा रहा है, काम चल रहा है, सर्वे हो चुके हैं। तो कहीं ना कहीं हिमालय के तमाम क्षेत्रों को आपस में जोड़ने की बड़ी कवायद है और उसमें जो मौजूदा सरकार है उसका पूरा फोकस है, क्योंकि हिमालय के तमाम क्षेत्र दुर्गम क्षेत्र हैं और बॉर्डर एरियाज हैं जहां पर कहीं ना कहीं कनेक्टिविटी चाहिए, सिक्योरिटी फोर्सेज को पहुंचना है तो उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, क्योंकि हिमालय में मौसम सबसे बड़ा दुश्मन है। मौसम और हिमालय की जियोलॉजी सबसे बड़ी दुश्मन है। लेकिन जब सुरंगों से होकर ट्रेन गुजरती है तो उसमें आसानी रहती है, क्योंकि यहाँ पर मैं बता दूं कि 111 किलोमीटर लंबा जो रास्ता है, रेल मार्ग है, उसका एक बड़ा हिस्सा सीधा सीधा टनल से जाएगा। आप समझिए कि नब्बे फीसदी से ज़्यादा हिस्सा टनल्स का है, यानी बड़ी-बड़ी टनल्स हैं, लगातार टनल्स हैं। सत्ताईस सुरंगें हैं, सत्ताईस सुरंगों का इस्तेमाल किया गया है, जिसमें ज़्यादातर टनल्स को बना लिया गया है। कुछ टनल्स में प्रॉब्लम है तो उस पर भी काम किया जा रहा है। यहाँ एक बार फिर से मैं कहूँगा, आप देखिए किस तरीके से ये जो नदी है वो बह रही है आसानी से, और इतिहास बदलते हुए ये नदी दिख रही है, क्योंकि यहाँ का इतिहास पूरी तरीके से बदल रहा है। और क्यों बदल रहा है? वो इसलिए बदल रहा है क्योंकि यहाँ पर अब ब्रॉड गेज लाइन आ चुकी है, सिंगल ट्रैक है जो आ चुका है, और ब्रॉडगेज सिंगल लाइन कहीं ना कहीं एक बड़ी उपलब्धि कही जा सकती है। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि सीधी-सीधी अगर हम बात करें तो ये इलाका अपने आप में अब सीधा-सीधा दिल्ली से जुड़ गया है, और जब आगे वाला हिस्सा भी जुड़ जाएगा तो निश्चित तौर पर हम कह सकते हैं कि ट्रेनों की आवाजाही संभव होगी। और यहाँ पर हम केबल क्रेन के पास आ चुके हैं। केबल क्रेन जो कि बक्कल एंड पे है, यानी कौड़ी से हम चले थे, अब बक्कल पहुँचने जा रहे हैं। तेरह सौ पंद्रह मीटर लंबा ये पुल है। तेरह सौ पंद्रह लंबे मीटर लंबे इस पुल का जो सबसे खूबसूरत पहलू है वो है इसका आर्च, और इसके आर्च के ऊपर जो डेक बनाई गई है उसी डेक पर कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं ये पुल ठहरा हुआ है। और यहाँ एक बार फिर से आप देखिए कि किस तरीके से जीप को पटरियों पर चलाया जा रहा है, और इसके लिए ख़ास तरीके की व्यवस्था की गई है जिस पर इसको चलाया जा रहा है। तो ये एक बड़ा बदलाव होने जा रहा है आने वाले दिनों में निश्चित तौर पर। यहाँ पर हम आपको बता दें कि पूरे ट्रैक का कहीं ना कहीं रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने मुआयना किया और आने वाले दिनों में इस पर वंदे भारत जैसी तेज रफ्तार ट्रेनें चलेंगी। Siddharth, NewsStation, Chenab Bridge.